Hello guys, welcome back to Be the Topper. This is part 4 MCQ of class 10th FMM. इससे पहले तीन चैप्टर्स, तीन पार्ट कर चुके हैं। अगर आपने वो नहीं देखा तो देख लेना उसको। और आज के वीडियो को शुरू करेंगे। और आपको लग रहा होगा कि दीदी तो MCQ बना रहे थे, बट ये डीम्यूचुअलाइजेशन का क्वेश्चन इस तरीके से आपके सामने क्यों लिखा है? तो इस क्वेश्चन से क्योंकि मुझे आपको कुछ बताना है तो मैंने इसलिए यहाँ पर इसको इस तरीके से लिख दिया है कि what is demutualisation. अब देखो क्वेश्चन जो है वो ये हो सकता है, आपके पास तीन ऑप्शन, चार ऑप्शन, जो भी जिस भी तरीके से आ रहा है वो आ सकता है, बट वो ऑप्शन कैसे होगा, फिलअप हो सकता है, किसी भी फॉर्म में वो आपसे पूछा जा सकता है। तो मैं अगर आपको ये डीम्यूचुअलाइजेशन का डेफिनेशन ही एक्सप्लेन कर दूं तो आपसे इस टर्म से, इस कॉन्सेप्ट से आपसे कुछ भी क्वेश्चन पूछा जाए तो you will be able to answer the question. Okay, Demutualization refers to the legal structure of an exchange. Demutualization किसी भी एक्सचेंज के एक लीगल स्ट्रक्चर के बारे में बात करता है, जहां पे एक्सचेंज में मान लो ये तीन टेबल हैं तो एक को ओनरशिप दे दिया, एक को मैनेजमेंट दे दिया और एक को ट्रेडिंग दे दिया। जितने पावर्स होते हैं उसको सेग्रीगेट कर दिया जाता है एक्सचेंज के ऊपर, ताकि जो काम है वो इफिशिएंट तरीके से हो सके और इन्वेस्टर्स को कोई प्रॉब्लम ना आए। तो demutualisation is the process in which ownership, management and trading rights at the exchange are segregated from one another. अब यहाँ पे देखो क्वेश्चन आपसे कैसे पूछेगा। यहाँ पे जो ओनरशिप है, मान लो कि ये पूरी डेफिनेशन इस तरीके से लिख कर आ गई है और ओनरशिप को बोल दिया आपको, भाई ये छोड़ दिया है, डैश छोड़ दिया है यहाँ पे और फिलअप भरो, तो आपको पता होना चाहिए कि यहाँ पे ओनरशिप आएगा। Ownership, management and trading rights, ये याद रखो। और ये एक एक्सचेंज का लीगल स्ट्रक्चर है, ये बात आप याद रखो, ये चीज़ आपके लिए ज़रूरी है, ठीक है। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 36 पे। What is the full form of S B T S? S B T S का फुल फॉर्म क्या है? Screen based trading system, screen based trade system, securities based trading system या फिर नन ऑफ द अबव। तो इस क्वेश्चन का आंसर है screen based trading system. Screen based trading system ही हमारा नीट है। और इस सैटेलाइट कम्युनिकेशन सिस्टम, ये जो टेक्नोलॉजी है पूरी, इसको शुरू करने वाला कौन से एक्सचेंज था पहला? नेशनल स्टॉक एक्सचेंज। इंडिया का स्टॉक एक्सचेंज है नेशनल स्टॉक एक्सचेंज। उसने स्क्रीन बेस्ड ट्रेडिंग सिस्टम शुरू किया जिसको नीट कहते हैं। और नीट का फुल फॉर्म मैं आपसे कई बार पूछ चुकी हूँ, तो I hope आपको पता होगा। Question number 37, what is a contract note? Contract note क्या होता है? Confirmation of trades, contract notes, clients document या फिर नन ऑफ द अबव। तो इस क्वेश्चन का आंसर है confirmation of trade. Contract note is a confirmation of trade जो कि कोई ब्रोकर अपने क्लाइंट्स को देते हैं। जैसे मान लो मैं आपके पास आई, मैंने आपसे कहा कि भाई देखो मेरा ये ऑर्डर लगा देना, तो जैसे आपने मेरा ऑर्डर लगाया, आप ब्रोकर हो, आपने मेरा ऑर्डर लगा दिया, ऑर्डर लगाने के 24 घंटे के अंदर अंदर आपको मुझे एक कंफर्मेशन ऑफ ट्रेड्स देना है। आपको एक पर्चे पे मतलब समझ लो जैसे करिए कि आपको मुझे एक विश्वास दिलाने के भी देखो ये रिसिप्ट है, मैंने आपके ऑर्डर लगा दिए हैं, वो ट्रेड हो गया है, ठीक है। इस तरीके से आप आपकी सिक्योरिटीज़ के जितनी भी इन्फो है, कौन से सिक्योरिटी से मैं लगाया, कितना पैसा लगाया, कितनी ब्रोकरेज चार्ज आएगी, कितना टैक्सेस जाएगा, जितनी भी इन्फो होती है वो सारी कॉन्ट्रैक्ट नोट पे लिखी होती है। इन केस अगर आपने एक्सप्लेनेशन वाली वीडियो नहीं देखी है तो आपको नहीं पता होगा, तो मैंने उसके लिए बता दिया। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Question number 38, what is the maximum brokerage that a broker can charge? Maximum brokerage क्या है जो कोई ब्रोकर चार्ज करता है? 25%, 2.5%, 4.5% या फिर 3.5%। तो इस क्वेश्चन का आंसर है 2.5%। मैक्सिमम ब्रोकरेज कोई भी ब्रोकर सिर्फ इतनी ही चार्ज कर सकता है, इससे ज़्यादा अगर कोई चार्ज करेगा तो आप सेबी में जाके उसकी कंप्लेन कर सकते हो। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे जो कि है 39। यहाँ पर भी आपको मैंने ऑप्शन नहीं दिए हैं, मैं समझाऊंगी ताकि आपसे क्वेश्चन पूछा जाए तो आपको आता हो। How to know if the broker और सब ब्रोकर इज रजिस्टर्ड. कैसे पता चलता है कि कोई ब्रोकर और सब ब्रोकर सेबी के साथ रजिस्टर्ड है या फिर एक्सचेंज के साथ रजिस्टर्ड है, ठीक है। तो one can confirm it by verifying the registration certificate issued by SEBI. अब ये जो ब्रोकर है क्योंकि ये सेबी में रजिस्टर करेगा अपने आप को, तो इसको एक सर्टिफिकेट मिला, मिलेगा। अब सर्टिफिकेट जो इसको मिलेगा उस पर इसका एक रजिस्ट्रेशन नंबर होगा। तो किसी भी स्टॉक ब्रोकर का जो रजिस्ट्रेशन नंबर होता है वो हमेशा I N B से शुरू होता है। हमेशा कैसे शुरू होता है? I N B से। अब मान लो कुछ नंबर दे दिया है आपको, I N B उसके आगे लगा है, आगे आगे कुछ कुछ नंबर लिखा है। अब आपसे पूछेगा कि बताओ ये किसका रजिस्ट्रेशन नंबर है। ऑप्शन दे दिया कि broker, stock broker, sub broker, investor, issuer, कुछ भी ऑप्शन दे दिया मान लो। तो अगर आपको पता है कि I N B से शुरू होने वाला रजिस्ट्रेशन नंबर किसी स्टॉक ब्रोकर का होता है तो आप फट से बता दोगे, ठीक है। तो ये कॉन्सेप्ट आपके लिए समझना ज़रूरी है। और किसी भी सब ब्रोकर के जो होते हैं, कोई भी रजिस्ट्रेशन नंबर अगर सब ब्रोकर का होगा तो वो I N S से शुरू होगा। अब आते हैं अपने क्वेश्चन नंबर 40 पे। Who can offer portfolio management services? Portfolio management services आपको कौन इशू कर सकता है? यहाँ पे ई आना चाहिए। इसका ऑप्शन, इसके ऑप्शन है इन्वेस्टर, इशूअर, इंटरमीडियरीज। इसका आंसर क्या होगा? इशूअर। कोई भी इशूअर ही पोर्टफोलियो मैनेजमेंट सर्विसेज दे सकता है आपको।
अब हम आते हैं अपने 41 वाले क्वेश्चन पे, what is treasury bill? Treasury bill क्या है? और इस ये जो वीडियो है उसमें मैंने चैप्टर 4 सेकेंडरी मार्केट के क्वेश्चंस पे ज़्यादा फोकस किया है। आपको देखिएगा ज़्यादा क्वेश्चन मैंने वहीं से लेने की कोशिश की है। तो आपको बताना है कि ट्रेजरी बिल क्या है। शॉर्ट टर्म ब्रैकेट में up to 1 year bearer discount security issued by government, fixed income debt instrument, long term saving instrument या फिर नन ऑफ द अबव। तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा पहला, short term bearer discount security issued by government. अब आते हैं what is zero coupon bond. Zero coupon bond क्या होता है? तो देखेंगे ऑप्शंस देखेंगे हम इस क्वेश्चन के। Bond issued at a discount and repaid at premium value. कोई भी बॉन्ड डिस्काउंट पे इशू किया जाए और उसको रीपे किया जाए प्रीमियम वैल्यू पे, ठीक है। दूसरा option bond issued at discount, ये भी डिस्काउंट पे इशू किया जाए और रीपे किया जाए फेस वैल्यू पे। तीसरा option bond issued at face value and repaid at a face value. चौथा नन ऑफ द अबव। अब इस क्वेश्चन का सही आंसर आपको बताना है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा second, bond issued at a discount and repaid at a face value. ठीक है, तो आप इसको याद रखना क्योंकि ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हो सकता है आपसे पूछ लिया जाए। Question number 43, Indian stock market has returned about dash to investors on an average in terms of increase in share prices और कैपिटल अप्रिसिएशन एनुअली। ये कह रहा है कि इंडियन सिक्योरिटी मार्केट ने अभी तक जो सिक्योरिटीज है उनके प्राइसेस में कितने परसेंट इंक्रीज किया है और कैपिटल एप्रिसिएशन किया है। कैपिटल एप्रिसिएशन का मतलब इंडियन मार्केट में लगा के कितना पैसा आपका, कितना परसेंटेज आपका पैसा बढ़ा, तो ये आपको बताना है। 15%, 24%, 16% या फिर 45%। तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा 16%। Question number 44, what is a dividend? तो डिविडेंड एक परसेंटेज होती है of the face value of a share that a company returns to its shareholders from its annual profit. किसी कंपनी को जो, जैसे कि आपने किसी कंपनी से शेयर खरीदा तो वो कंपनी आपको डिविडेंड देगी। अब वो कंपनी आपको डिविडेंड किस तरीके से देती है? जितना प्रॉफिट उसको होता है और जितने शेयर आपने खरीदे होते हैं, आपके शेयर्स के नम-, शेयर, आपके नंबर ऑफ शेयर के प्रपोर्शन में आपको डिविडेंड मिल जाता है। बेसिकली जैसे हमको, हम बैंक में पैसा जमा कराते हैं तो इंटरेस्ट मिलता है, ऐसे ही जब हम सिक्योरिटीज़ खरीदते हैं तो हमको डिविडेंड मिलता है, जो कि शेयर की फेस वैल्यू के हिसाब से होता है, शेयर की क्वांटिटी के हिसाब से होता है। व्हाट इज़ अ बिड? आपको बताना है कि बिड क्या होता है। बुक बिल्डिंग वाला जो प्रोसेस है उसमें बिड और आस्क प्राइस आपने बहुत अच्छे से पढ़ा होगा अगर एक्सप्लेनेशन वाली वीडियोस देखी हैं तो, और नहीं देखी हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, देख लेना।
Buyer's price, market's price, seller's price या फिर नन ऑफ द अबव। तो इस क्वेश्चन का आंसर है buyer's price. Next question, what is ask price? Ask price क्या होता है? Buyer's price, seller's price, face value, discount value. तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा sellers price. Next question, what is diversification? Diversification क्या होता है? रिस्क मैनेजमेंट टेक्निक है, converting securities in electronic form, converting securities in physical form या फिर नन ऑफ द अबव। तो इस क्वेश्चन का जो आंसर है वो है रिस्क मैनेजमेंट टेक्निक। डाइवर्सिफिकेशन एक रिस्क मैनेजमेंट टेक्निक है जिससे आप क्या करते हो, मान लो आप मार्केट में नए आए हो या फिर आप पुराने भी हो, तो आप ये चीज़ कर सकते हो कि आपके पास अगर मान लो दस लाख रुपए है, तो ये सोचो कि अगर आपको पता है कि ज़्यादा प्रॉफिट मुझे इक्विटी में होगा, तो करीब आप अपने पैसे को मान लो कि दो, दो से तीन लाख आप इक्विटी में डाल दो, एक लाख का आप फिक्स डिपॉजिट करा दो, कुछ में आप कुछ पैसे को आप म्यूचुअल फंड में लगा दो, कुछ का आप बॉन्ड खरीद लो। इस तरीके से जो करते हैं उसको बोलते हैं रिस्क मैनेजमेंट टेक्निक। मतलब हम अपने रिस्क को डाइवर्सिफाई करते हैं कि अगर भाई मुझे अगर मान लो यहाँ से रिस्क हो जाता है तो कम से कम मुझे यहाँ से तो प्रॉफिट मिलेगा, तो मेरा ओवरऑल सारा मेरे पैसे का कोई नुकसान नहीं होगा, मुझे प्रॉफिट ही हो जाएगा ओवरऑल अगर मैं देखूँगी तो। तो इसको बोलते हैं diversification. Converting securities in electronic form, physical securities को अगर आपको इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में कराना है तो उसके लिए एक प्रोसेस होता है और जिस प्रोसेस का नाम होता है डीमटीरियलाइजेशन। और ये जो तीसरा है converting securities in physical form, इसका क्या मतलब होता है, इसके लिए एक टर्म में आप क्या बताते हो, ये आपके लिए क्वेश्चन है कि जब हम इलेक्ट्रॉनिक सिक्योरिटी, इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में जो सिक्योरिटीज़ हैं जब हम उनको फिजिकल फॉर्म में कन्वर्ट कराते हैं तो उस प्रोसेस को क्या कहा जाता है। ये आपका क्वेश्चन है आज का, जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। अब आते हैं 48 पे, व्हाट इज मैच्योरिटी? मैच्योरिटी क्या होती है? Date on which the bond matures, date on which the share is purchased, date on which the company has started या फिर नन ऑफ द अबव। एक ऐसा डेट जिस पे कोई बॉन्ड की मैच्योरिटी होती है, एक ऐसी डेट जिस पे कोई शेयर परचेज किया हो आपने, या फिर कोई ऐसी डेट जिस पे कोई कंपनी शुरुआत हुई हो। तो इस क्वेश्चन का आंसर है option number one, date on which the bond matures. Question number forty ninth, what is a coupon? Coupon आपको बताना है क्या होता है। ऑप्शन है हमारे पास periodic interest payments that are made by the borrower, second periodic interest payments that are not made by the borrower, both one and two and none of the above. तो इस क्वेश्चन के जो ऑप्शन है ये मैं ये नहीं बोलूँगी एकदम करेक्ट है, बट आपको जो अप्रोप्रिएट होता है वो चुनना है। अब इसमें और इसमें कोई ज़्यादा अंतर नहीं है, बट नॉट का अंतर है। तो अगर आपने हड़बड़ाहट में नॉट नहीं देखा तो आप सेकंड आंसर मार्क करके आ जाओगे, फिर आपको दिखोगा कि मेरा गलत हो गया। तो ऑप्शन आपको बहुत ध्यान से पढ़ना है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का जो आंसर है वो है पहला, periodic interest payments that are made by the borrower, और ये बॉन्ड के केसेस में होता है।
Question number 50, CG 2008, which government has issued this bond? अब ये एक बॉन्ड का नंबर है CG 2008। आपसे पूछ रहा है कि इस बॉन्ड को किस गवर्नमेंट ने इशू किया है। और ये आपको पता होना चाहिए कि कोई भी bond only and only government ही इशू कर सकती है, कोई भी प्राइवेट कंपनी बॉन्ड इशू नहीं करती है। तो आपको ये पता होना चाहिए कि हम ये कैसे पता लगाएंगे, इस बॉन्ड का नंबर देख के हमें कैसे पता चलेगा कि किस गवर्नमेंट ने इसको इशू किया है। तो central government, state government, local government या फिर डिपॉजिटरी। तो क्योंकि यहाँ पे CG लिखा है तो उससे आप समझ लो कि इस क्वेश्चन का आंसर है central government. So I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। Thank you so much for watching. मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Till then do like, share and subscribe my channel. Bye bye.